आज की इस क्लास में बहुत कुछ जानने के लिए आपका देखेंगे हम लोग कि राजकोषीय परिषद की बात क्यों की जा रही है, आखिर होती क्या है राजकोषीय परिषद, उस पर भी बात करेंगे। इसके राजकोषीय परिषद के कार्य भी देखेंगे हम लोग और इसकी आवश्यकता क्यों है, और भी देखेंगे इसके तर्क में क्या दिए जा रहे हैं और विपक्ष में इसके तर्क क्या दिए जा रहे हैं, इसके सामने चुनौतियां भी क्या-क्या सामने आ रही हैं, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। अभी आपके जितने भी आर्टिकल लिखे गए हैं या लिखे जा रहे हैं वो सभी लगभग लगभग आपने देखा होगा या तो आपके विदेशी संबंधों से बात की जा रही है या फिर आप देख रहे हैं कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए लिखे जा रहे हैं। तो ये आर्टिकल भी आपका कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए लिखा गया है। वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन की चुनौतियों से निपटने के लिए सरकार को अधिक व्यय करना पड़ रहा है, जबकि आर्थिक गतिविधियों के मंद होने से अपेक्षा अनुपात अनुरूप राजस्व की प्राप्ति नहीं हो रही है। वित्तीय वर्ष 2019-20 में नियंत्रक महालेखाकार सी जी ए द्वारा अनुमानित राजकोषीय घाटा संशोधित अनुमान से 0.8% अधिक यानी कि 4.6% है। चालू वित्तीय वर्ष में बिना किसी राजकोषीय प्रोत्साहन के राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद के 7.0% तक अनुमानित है और संघ और राज्यों का समेकित राजकोषीय घाटा घरेलू उत्पाद के 12% के बराबर हो सकता है और समग्र ऋण 85% तक पहुंच सकता है। एक बात आप लोग भी जानते हैं कि कोरोना महामारी ने हमारे ही देश को नहीं पूरी दुनिया को प्रभावित किया। दुनिया की जो भी अर्थव्यवस्था है जो अच्छी स्थिति में थी उन्हें भी बहुत बुरी तरह से प्रभावित किया हुआ है। आप लोग देखते थे एक समय हमारी 7.4 विकास दर हुआ करती, 7.5, 7.6। आज आपकी जितनी भी रेटिंग एजेंसियां हैं वो सभी आपकी कोई 1.5%, कोई 2%, कोई 2.5%, इससे ज़्यादा नहीं बता रही हैं। यहाँ आपने देखा है कि राजकोषीय घाटा शब्द क्या होता है, ये भी आपके दिमाग में आ रहा होगा कि आखिर राजकोषीय घाटा की बात की जा रही है, होता क्या है। तो याद रखिए सरकार की कुल आय और व्यय में अंतर को राजकोषीय घाटा कहा जाता है। मान लीजिए कि हमारे आप हैं, आप 10 रुपये कमा रहे हैं और आप 12 रुपये खर्च कर रहे हैं, तो एक तरह से आप कह सकते हैं कितना रुपया घाटा हुआ आपको, 2 रुपये घाटा हुआ। कितना रुपये घाटा हुआ, 10 रुपये आपकी इनकम है, 12 रुपये आपका खर्च है, तो 2 रुपये आपका राजकोषीय घाटा हुआ। यानी कि आय और व्यय के बीच के अंतर को राजकोषीय घाटा कहते हैं हम लोग। और एक बता, एक शब्द और आया हुआ है आपका सकल घरेलू उत्पाद। तो याद रखिए सकल घरेलू उत्पाद का मतलब सीधा सा आप लीजिए कि एक वर्ष में एक राष्ट्र यानी कि हमारे भारत के भीतर सभी अंतिम माल और सेवाओं का बाजार मूल्य आपका क्या कहलाता है, सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी कहलाता है। ये आपकी याद रखिए एक अर्थव्यवस्था के आर्थिक प्रदर्शन के लिए एक बहुत अच्छा संकेतक भी है। ठीक है, तो कितना देखा जा रहा है? सात दशमलव चार प्रतिशत अनुमानित किया जा रहा है। और अगर हम लोग राज्यों और संघ राज्यों सबकी बात करें तो बारह प्रतिशत के बराबर हो सकता है। विदित है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण उत्पन्न आर्थिक चुनौतियों के इस दौर में भारत में कई अर्थशास्त्रियों का मानना है कि भारत सरकार को अपना खर्च बढ़ाना चाहिए ताकि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाया जा सके। दूसरी तरफ सरकार को यह डर है, डर है कि अधिक खर्च करने से सरकार पर कर्ज का बोझ और राजकोषीय घाटा अनियंत्रित रूप से बढ़ सकते हैं। इस स्थिति में क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां भारतीय अर्थव्यवस्था की रेटिंग कम कर सकती हैं। इससे देश में निवेश भी कम आएगा और अर्थव्यवस्था में निवेश के कम आने से आर्थिक गतिविधियां नकारात्मक रूप से प्रभावित होती हैं और अर्थव्यवस्था मंदी की स्थिति में जा सकती है। एक बात आप लोग भी जानते होंगे कि अगर आपकी रेटिंग एजेंसी मतलब रेटिंग एजेंसियां जो आपकी अगर रेटिंग खराब बताती हैं आपकी, तो आपके जो भी विदेशी निवेशक होते हैं यानी कि विदेशी कंपनियां होती हैं उस देश में जाने से बचती हैं। ठीक है, और रेटिंग एजेंसियां जिनकी रेटिंग अच्छी बताती हैं उन देशों में आप समझ सकते हैं कि ये, ये जो भी आपकी विदेशी कंपनियां होती हैं या विदेशी निवेशक होते हैं वो सभी जाते हैं। एक बात और इसमें याद रखिए, आप भी तो जानते हैं कि आप वहीं तो जाएंगे जहां आप अगर व्यापार आपको करना है तो आप उसी क्षेत्र में जाएंगे जहां आपको सभी सुविधाएं हो, जहां आपको फायदा होने की उम्मीद हो। तो यही दिखाई दे रहा है। और याद रखिए अर्थशास्त्रियों का अपना अलग मानना है, इनका इसलिए कहना है कि अधिक अधिक खर्च बढ़ाएगी तो क्या होगा कि आप सोचिए मांग भी उत्पन्न होगी, मांग उत्पन्न होगी तो सप्लाई तभी तो हो पाएगी। आप सोचिए कि अगर कोई, चलिए मान लीजिए आपकी शक्कर कोई या फिर गुड़ ले लीजिए, गुड़ किसी कोई खरीदने वाला नहीं है तो आप उत्पादन करके क्या करेंगे? तो कम से कम डिमांड तो होनी चाहिए उसके बारे में। तो अर्थशास्त्रियों का यही कहना है। महामारी के प्रकोप के बीच आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाने और सरकार की राजकोषीय घाटा और अन्य चिंताओं के बीच संतुलन स्थापित करने हेतु राजकोषीय परिषद के गठन की बात की जा रही है, ताकि राजकोषीय प्रबंधन को स्वतंत्र रूप से परिस्थितियों के मुताबिक प्रबंधित किया जा सके और स्थितियों को सुधाया, सुधारा जा सके। अब बात करते हैं आखिर है क्या राजकोषीय परिषद। राजकोषीय परिषद है क्या? सर्वप्रथम, सर्वप्रथम इसकी अनुशंसा तेरहवें वित्त आयोग के द्वारा की गई थी। बाद में आपने देखा पंद्रहवें वित्त आयोग और राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन समीक्षा समिति द्वारा भी इसे समर्थन प्राप्त हुआ, जिसकी अध्यक्षता एन के सिंह द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? एन के सिंह द्वारा। आप जानते होंगे कि एन के सिंह वही है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह। ठीक है, राजकोषीय परिषद मूल रूप से एक स्थायी एजेंसी है जिसे सरकार के राजकोषीय योजना एवं आर्थिक स्थिरता संबंधी मापदंडों के संबंध में किए गए अनुमानों को का स्वतंत्र रूप से मूल्य, मूल्यांकन करने का जनादेश प्राप्त है। राजकोषीय परिषद एक ऐसी स्थायी संस्था होती है जो सरकार की राजकोषीय योजना का स्वतंत्र रूप से मूल्यांकन और विश्लेषण करती है तथा अपने महत्वपूर्ण सुझावों को प्रस्तुत भी करती है। राजकोषीय योजना के मूल्यांकन के तहत सरकार के महत्वाकांक्षी लक्ष्यों यथा अग्रिम वर्षों में राजकोषीय घाटा को कितना कम करना है और अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर को कितना लेकर जाना है आदि का विश्लेषण करना होता है। इसका एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये इन सभी तथ्यों को देखेगी आपकी राजकोषीय परिषद। यह आपको और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। राजकोषीय परिषद के अगर कार्यों की हम बात करें तो राजकोषीय परिषद का उद्देश्य बहुवर्षीय राजकोषीय प्रक्षेपण भी है। बहुवर्षीय राजकोषीय प्रक्षेपण का तात्पर्य है कि राजकोषीय परिषद को राजकोषीय प्रबंधन एवं इससे संबंधित अन्य बातों का आकलन करना होगा, जैसे कि चालू वित्त वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितनी रहेगी या फिर आगे आने वाले वर्षों में यह कैसे हो सकती है, इसका भी अध्ययन करेगी। इस संस्था द्वारा राजकोषीय स्थिरता का विश्लेषण तैयार किया जाता है। जब राजस्व की प्राप्ति और खर्च संतुलन की अवस्था में हो और सरकार सुचारू रूप से चल, चलती रहे तो इसे राजकोषीय स्थिरता की स्थिति कहते हैं। यानी कि एक तरह से आप कहिए कि राजस्व की प्राप्ति यानी कि आय हो रही हो और खर्च दोनों एक संतुलन अवस्था में हो और सरकार अपना काम अच्छे से कर रही हो, तो इसे क्या कहते हैं, राजकोषीय स्थिरता की स्थिति। 1990 के दशक में राजकोषीय स्थिरता को गंभीर रूप से तब नुकसान पहुंचा था जब भारत सरकार के समक्ष भुगतान संतुलन का संकट खड़ा हो गया था। सरकार अपने तय लक्ष्यों के अनुरूप राजकोषीय घाटे के लक्ष्यों को प्राप्त कर पाई या नहीं, इस बात का मूल्यांकन राजकोषीय परिषद द्वारा किया जाता है। इसके लिए परिषद एक मूल्यांकन रिपोर्ट भी तैयार करती है। सरकार राजकोषीय नियमों का पालन किस प्रकार से कर रही है, राजकोषीय परिषद इस तथ्य पर भी मूल्यांकन करती है। सरकार द्वारा बजट में भी की गई घोषणाओं को भविष्य में कैसे आसानी से लागू किया जाए, इसके लिए राजकोषीय प्रबंधन में जरूरी संशोधनों का सुझाव परिषद द्वारा दिया जाता है। राजकोषीय परिषद द्वारा वार्षिक राजकोषीय रणनीति रिपोर्ट भी तैयार की जाती है। उसे पब्लिक डोमेन में रखा जाता है ताकि राजकोषीय प्रबंधन में पारदर्शिता को स्थापित किया जा सके। ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि सभी के सामने ये सभी जानकारी आ सके। अब सबसे बड़ी बात है कि राजकोषीय परिषद की आखिर आवश्यकता क्यों है। आप भी जानते हैं कि जब तक किसी बात की आवश्यकता नहीं होती है उस पर बात भी नहीं होती है। इसके पक्ष में हम लोग तर्क देखते हैं।
विशेषज्ञों के एक वर्ग का मानना है कि राजकोषीय परिषद के कार्यों को भारत में विभिन्न संस्थाओं द्वारा विभिन्न रूप रूपों में संपन्न किया जा रहा है, लेकिन फिर भी यदि राजकोषीय परिषद की स्थापना की जाए तो राजकोषीय प्रबंधन और, और बेहतर ढंग से हो सकेगा। अंतर्राष्ट्रीय अनुभव बताते हैं कि राजकोषीय परिषद सार्वजनिक वित्त पर बहस की गुणवत्ता में सुधार करती है और इससे राजकोषीय अनुशासन के अनुकूल सार्वजनिक राय बनाने में मदद मिलती है। पिछले आठ वर्षों से सरकार के अनुमानों में लगातार दस प्रतिशत की कमी आई है, जिससे वर्ष के मध्य में फंड में कटौती हुई है और इस प्रकार एक स्वतंत्र राजकोषीय परिषद तय मानदंडों के अनुसार बजट प्रस्तावों और पूर्वानुमानों पूर्वानुमानों का मूल्यांकन करेगी। इस सरकार की राजकोषीय प्रतिबद्धता के बारे में वैश्विक क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों में विश्वास बढ़ेगा। ये आपके इसके पक्ष में तर्क है। अब बात करते हैं विपक्ष में, क्योंकि आप जानते हैं कि एक सिक्का भी लेते हैं तो उसके दो पहलू होते हैं। तो कुछ लोग आप देखते हैं कुछ भी संगठन बन रहा हो या कोई भी आपकी समिति बन रही हो तो उसके में कई तरह के विपक्ष में भी बोलने लगते हैं और पक्ष में भी बोलने लगते हैं। अगर विपक्ष में तर्क को बा, बात करें तो कुछ विशेषज्ञ यह प्रश्न उठाते हैं, क्या वास्तव में भारत में राजकोषीय परिषद के गठन की आवश्यकता है, जबकि इस परिषद द्वारा किए जाने वाले कार्यों को भारत में विभिन्न कानून एवं संस्थाएँ कर रही हैं, जैसे एफ आर बी एम कानून 2003 में सरकार के लिए आगे आने वाले वर्षों में राजकोषीय घाटे को कितना कम करना है यह निर्धारित कर दिया गया है। यदि सरकार इन लक्ष्यों को से विचलित होती है तो इसकी स्पष्ट स्पष्टीकरण प्रदान करना होगा। संसद में भारत सरकार को एक राजकोषीय नीति रणनीति स्टेटमेंट रखना होता है ताकि सरकार की राजकोषीय नीति से संबंधित स्थितियाँ स्पष्ट हो सके, संसद में इस पर सार्थक बहस भी हो सके। जब उपयुक्त कार्य पहले से ही संसद में किया जा रहा है तो इसके लिए एक नई संस्था के निर्माण की उचितता पर कुछ विशेषज्ञ सवाल खड़ा कर रहे हैं। यानी कहने का मतलब कहा जा रहा है उनके द्वारा कि इस तरह की व्यवस्थाएँ पहले से है हमारे यहाँ, तो एक नई संस्था लाकर क्या फर्क पड़ता है, यानी कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, एक तरह से ये लोग कह रहे हैं। राजकोषीय परिषद भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर के संदर्भ में समय समय पर अनुमान व्यक्त करने के साथ वर्तमान वृद्धि दर का विश्लेषण भी करती है, लेकिन यह कार्य भारत में कई सरकारी एजेंसियाँ भी कर रही हैं, जैसे भारतीय रिजर्व Bank, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन आदि। इसके अतिरिक्त अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व Bank आदि भी ऐसे आंकड़े प्रस्तुत करती है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भी सरकार की राजकोषीय नीतियों का विश्लेषण करता है और इस संबंध में रिपोर्ट भी तैयार करता है। अब बात करते हैं कि राजकोषीय परिषद के सामने चुनौतियाँ क्या हैं, इस पर भी बात कर लेता हूँ। राजनीतिक इच्छा में कमी से गंभीर राजकोषीय और गैर जिम्मेदारियों में वृद्धि होगी। वर्ष 2003 में जब एफ आर बी एम को कानून के दायरे में लाया गया था लाया गया था तब इस पर वित्तीय समस्याओं के उपाय के रूप में विचार किया गया था। एफ आर बी एम द्वारा सरकार को पूर्व निर्धारित राजकोषीय लक्ष्यों के अनुरूप तथा इसमें विफल रहने पर विचलन संबंधी कारणों की व्याख्या करने में मदद करता है। सरकार को अपनी राजकोषीय उद्देश्यों की विश्वसनीयता प्रदर्शित करने हेतु पी एफ पी एस एस को संसद में प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। हालांकि राजकोषीय उद्देश्यों पर संसद में गहन चर्चा का अभाव है, यानी कि यहाँ चर्चा इस पर विस्तार से नहीं की जाती है। पी एफ एस एस का प्रस्ताव अक्सर बगैर किसी सूचना के हो सकता हो जाता है। इसके कार्यों से भ्रम की स्थिति भी उत्पन्न होना। राजकोषीय परिषद व्यापक आर्थिक पूर्वानुमान प्रदान करेगी, जिसे वित्त मंत्रालय द्वारा बजट हेतु उपयोग किए जाने की उम्मीद है, और यदि मंत्रालय उन अनुमानों से अलग जाने का निर्णय लेता है तो यह व्यवस्था व्याख्या करनी आवश्यक होगी कि अलग जाने की जरूरत क्या थी। इसके अलावा वित्त मंत्रालय को किसी अन्य अनुमान को उपयोग में लाने हेतु मजबूर करना इसकी जवाबदेहिता को कम करेगा। कार्यों का दोहराव। अब तक केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी कि सी एस ओ और आर बी आई दोनों विकास और अन्य बेहद आर्थिक चरों का पूर्वानुमान देती हैं, परंतु अब राजकोषीय परिषद के अनुमानों के बारे में सवाल उठाए जाएंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि पहले से ये लोग करते आ रहे हैं इसका पूर्वानुमान, आरबीआई हो फिर चाहे आपका सी एस ओ हो। तो अब ये तीसरी संस्था इस तरह की आएगी, अगर इस परिषद आती है तो इस पर भी सवाल उठाए जाएंगे, इसके भी अनुमानों पर। राजकोषीय परिषद निगरानी तंत्र के रूप में कार्य करेगी और सरकार को रचनात्मक लेखांकन के माध्यम से राजकोषीय नियमों के उल्लंघन से रोकेगी। हालांकि सरकारी खर्चों की लेखा परीक्षा और राजकोषीय निगरानी का काम करने के लिए कैग के रूप में पहले ही से ही एक संस्थागत तंत्र है, यानी कि पहले से ही सब कुछ मौजूद है, इसकी लाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। इनका यही कहने का मतलब है। आगे की राय की आवश्यकता इस पर, उस पर भी देख लेते हैं हम लोग। कोविड नाइन्टीन महामारी ने अभूतपूर्व आर्थिक चुनौतियों को उत्पन्न किया है। इसके लिए राजकोषीय परिषद की स्थापना की जानी चाहिए ताकि राजकोषीय प्रबंधन को बेहतर तरीके से प्रबंधित किया जा सके। जब तक सरकार राजकोषीय परिषद को स्थापित नहीं कर पा रही है, उसके पहले कुछ अन्य छोटे-छोटे प्रयास किए जा सकते हैं। जैसे सरकार, जब सरकार बजट प्रस्तुत करे तो उसके तुरंत बाद कैग की देखरेख में एक समिति गठित की जा सकती है, जिसमें आरबीआई, नीति आयोग, वित्त मंत्रालय और सीएसओ आदि का भी योगदान लेना चाहिए। यह समिति सरकार के बजटीय तथ्यों का सूक्ष्म रूप से विश्लेषण कर राजकोषीय नीति के संबंध में एक रिपोर्ट तैयार करेगी, जो भविष्य के लिए मार्गदर्शक का कार्य कर सकती है। और सबसे बुरी बात तो एक है हमारे देश में, पता है आप लोगों को, कि हमारे यहाँ के अर्थशास्त्रियों को आप देखते हैं कि हमारे यहाँ के इकोनॉमिक्स जो भी इस तरह के व्यक्ति हैं, उनसे विदेशी यानी कि बाहर के देश सलाह ले रहे हैं, लेकिन अधिकतर हमारे देश के सरकार उनसे सलाह भी नहीं लेती है। क्योंकि आपने देखा है अभी नोबेल प्राइज मिला हुआ था अभिजीत बनर्जी साहब को, उन्होंने भी सलाह दी कई तरह से, तो हमारी सरकार ने उस पर अमल नहीं किया। फिर आप चाहे रघुराम राजन साहब को ले सकते हैं, और कई लोगों ने कहा है, लेकिन अमेरिका को देखिए या जापान को देखिए या बाहरी किसी भी देशों को देखिए, वो इन सभी संस्थाओं की सलाह ले रहे हैं और उसी हिसाब से काम कर रहे हैं। क्योंकि याद रखिए ये जिस क्षेत्र के हैं वो उसमें महारत हासिल किए हुए हैं, तो अर्थव्यवस्था को किस तरह से इस गड्ढे से निकालना है इनसे बेहतर शायद कोई नहीं जान सकता है। आप भी जानते हैं इस बात को। चलिए जो भी होगा आगे हम लोग देखते रहेंगे।